जीवन में जितना मा का स्थान होता है उतना ही सिक्षक का स्थान होता है और ऐसे भी सिक्षक हमने देखे हैं कि जिनकों अपने से ज़्यादा अपनों की चिंदा होती है अपने शिशों के लिए अपने विध्यार्थियों के लिए अपनी जीवन खपा देते हैं ुषे माः जन्म देती है, गुरू जीवन देता है। हम सब के जीवन में शिक्षक का योगदान हमेशा हमेशा आश्मुस होगा है। हर व्यक्ति के जीवन में, अपने बच्वन में, अपने ठीचर के कही हुई, कोई न कोई ऐसी बात होगी है, जो हमारे जीवन का हिस्सा बन गई होगी है शिक्षक ये ब्रवसाय नहीं, शिक्षक ये नोक्री भी नहीं, शिक्षक ये जीवन धर्मा है तिक्षक कभी रिटायर ने होता है जो समय से दो कदम आगे चलते हैं अगर हमारा सिक्षक समय से दो कदम आगे नहीं है तो समाज कभी भी आगे नहीं जा सको है और समय से दो कदम आगे वही हो सकता है जो बदलते हुए जगत को जानता है, समझता है, प्रयास करता है आज सिख्षक दिवस पर विद्यार्थी के मन में भी सिख्षक के प्रति वो भाव आवश्च है विद्यार्थी का सिख्षक के प्रति आदर, सिख्षक का सिख्षा के प्रति समर्पन और विद्यार्थी और सिख्षक के बीच में एक अपनफ्व का भाव यही एक जोड़ी होती हैं जो ना सिरफ ज्यान परोस्ती हैं लेकिन जीवन जीने की कला भी सिखाती हैं और सपने संजोने की आदत भी कराती हैं आज का समय उन तपस्याओं का स्मरन करने का समय है कि अगर हमें अच्छे डॉक्टर मिले होंगे अच्छे इंजीनियर मिले होंगे अच्छे साइन्टिस मिले होंगे तो उसके पीछे कोई न कोई शिक्षक होगा आपके शिक्षकों से आपके जीवन में जो कुछ भी अच्छा हुआ है अगर दुनिया को बताएगे तो शिक्षक के प्रती देखने के रवये में बढ़लावाएगा एक गवरोग होगा और समाज में हमारे शिक्षकों का गवरोग बढ़ाना हम सब का दाईत है पाज सितंबर भारत के पूरवराश्प्रती डॉक्टर सर्वपल्डी राधा क्रिष्णन जी का चल्मतीन है और देश उसे शिक्षक दिवस के रूप में मराता है यह जीवन में किसी भी स्थान पर पρεूंचे लेकिन अपने आपको उन्नोंने हमेशा सिक्षकक के रूप में ही जीने का प्रयास किया और इतना ही नहीं ह। हमेशा कहते थे अच्छा सिक्षक वही होता है जिसके भीत्र का छात्र कभी मत्ता नहीं है राश्ट्रपती का पद होने के बाद भी शिख्षक के रुप में जीना और शिख्षक मन के नाते भीतर के छात्र को जिन्दा रखना ये अद्बूत जीवन डक्टर राधा कृष्ण जी ने जी करके दिखाया रहा हुआ